धरम नगरी कुर्षेत्र के गाउं घराडसी का रहने वाला कुलदीप का अपनी पत्नी से देर रात जगड़ा हुआ जगड़े के बाद पत्नी ने अपने घरवाले बुला लिये और घरवालों के साथ कुलदीप का जगड़ा हो गया जिसके चलते कुलदीब के ससुराल वाले अपनी बेटी को घर लेकर चले गए उसके बाद कुलदीब ने फांसी लगा कर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली पुलिस के मताबिक कुलदीब के ससुराल वालों के खिलाब धारा 323, 306, 34 IPC के तहत मुकदमा दर्ज करवा दिया गया है जाच अभी जारी है कुलदीब का LNJP हॉस्पिटल में पॉस्ट मॉटम करा कर परिजिनों को शब सोब दिया गया है कुलदी कुमार वे हमेशा का उ校ज अपनी पत्नी के साथ जगड़ा है इसकी पत्नी ने अपने माई के पांक कर दिया उसके परिवार के गाउंमा आगे सब्यक्ना उसका भाई और कुलदीब कुमार से जगड़ा के तके अपनी लड़की को साथ लेके पिले गए उसके बाद कुल्दीप मार में रात को पांसी ले ली जिसमें उस्की मोज़ा रहा है सरकारी अफसार में LNJP में पोस्मार्टन कराके संसकार के लिए दो दुब दुबात्रा को डेगे सर किस त्यारा में मुकदमा दर्ज किया गए तो अभी सर गिरफतारी कोई नहीं है अभी तक गिरफतारी नहीं है इसमें दो विवास सामने आएगे अभी कुल्दीप के सुसराल वाले गिरफतारी से बाहर बताए जा रहे हैं अर्थप्रकाश टीवी के लिए कुर्शेतर से कुल्तार सिंग की रिपोर्ट ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थप्रकाश टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें